तो क्या हाल है भाई और देवेश, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। तो फाइनली अब आपका अकाउंट्स का एग्जाम खत्म हो चुका है, अब बारी है लॉ की। तो अब अकाउंट्स के बारे में सोचने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी, जो होना है हो गया है, अच्छा गया है तो बहुत अच्छी बात है, कुछ गलतियां हुई हैं तो कोई बात नहीं, अब लॉ पे फोकस करो। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे आप किस तरीके से ये जो आपको वन एंड हाफ डेज मिला हुआ है रिवीजन के लिए, उसका सही तरीके से इस्तेमाल करोगे। तो चलो फटाक से वीडियो को शुरू करते हैं। देखो अभी आप जस्ट एग्जाम देके आए हो, ठीक है, मान लो आप, मैं मान के चलता हूँ आप पांच से छह के बीच में इस वीडियो को देख रहे होगे या फिर थोड़ा लेट देख रहे होगे, बट मैं आप सभी को कहूंगा आपने बहुत ज्यादा मेहनत करी है तो एक काम करो, सात बजे तक या फिर आठ बजे तक आप आराम कर सकते हो। मैं कहूंगा एक नैप ले लो प्यारी सी, मस्त, थोड़ा फ्रेश भी हो जाओगे। उसके बाद आठ बजे से लेके ना बारह एक बजे तक जो भी आप निकाल पाओ, जितना आप एक्सटेंड कर सकते हो उतना एक्सटेंड करके ना आप आज के दिन में क्या करना, आज कुछ नया मत पढ़ना। आप इस समय पे ना आरटीपीस के क्वेश्चन जो होते हैं उनको या तो गो थ्रू कर लेना, अगर आप लिखना चाहते हो तो दो तीन क्वेश्चन के आंसर्स को लिख के प्रैक्टिस कर लेना, जिससे आपकी राइटिंग प्रैक्टिस हो जाएगी। दूसरा, आप जब आरटीपीस के क्वेश्चन को गो थ्रू करोगे ना तो आपको, आप अगर मान लो आप रिवीजन कर रहे हो तो कई बार क्या होता है ना, हम रिवीजन करते चले जाते हैं बट हम ये नहीं जानते हैं कि हम क्या क्या भूल रहे हैं। बट जब आप आरटीपीस के क्वेश्चन को देखोगे ना, फिर आप उसके आंसर्स को अपने दिमाग में रिकॉल करोगे, तब आपको आइडिया पड़ेगा अच्छा ये टॉपिक तो मैं भूल रहा हूँ। ऐसा नहीं कि तुरंत पढ़ने जाना, नहीं, आपको बस इतना पता चलेगा कि हाँ आप क्या क्या भूल रहे हो, उसको या तो नोट करते चलना या फिर कहीं पे उस पर टिक बनाते हुए चलना। फिर ऐसे करके रात के मान लो बारह बज गए, एक बज गए, तब तक आपने सारे ऐसे टॉपिक्स ढूंढ लिया ना जिसमें आपको प्रॉब्लम आ रही है या फिर उसके अंदर आप भूल रहे हो। अब आपको क्या करना है, आराम से सो जाना, सुबह उठना छह सात बजे के आसपास और सात बजे बैठ जाना पढ़ाई करने के लिए, सात से एक तक। अब इसमें क्या करना है, इसमें वो चीजें पढ़नी है जो आप भूल रहे थे आरटीपीएस के जब क्वेश्चन से गो थ्रू हो रहे थे तो आपने बहुत सारे टॉपिक्स जो आप भूल रहे थे ना, अब वही सारे टॉपिक्स को आपको रिवीजन करना है अच्छे तरीके से। आप चाहो तो शाम के समय में भी रिवीजन कर सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है ना जब आप क्वेश्चंस के गो थ्रू करोगे तो आपको एक सही आइडिया मिलेगा कि आप क्या क्या भूल रहे हो। और एक होता है ना कि आपकी प्रैक्टिस भी होती चली जाएगी, आप सारे आंसर्स को रिकॉल करोगे, आपकी रिकॉलिंग पावर बढ़ेगी और आपको साथ में ये भी पता चल जाएगा आप क्या क्या भूल रहे हो। मेरे हिसाब से यही सही रहेगा कि आपके शाम के समय आप क्वेश्चंस को देख लो और सुबह जो आप लगभग पांच से छह घंटा निकालोगे ना उसमें वो सारे टॉपिक्स का रिवीजन कर लेना। अब एक बज जाएगी, आप थोड़ा सा उठना, फ्रेश वैश होना, थोड़ा इतना देर से पढ़ रहे हो। फिर दो बजे से लेकर पांच बजे तक जो आपका एग्जाम टाइम होता है उस टाइम पे बैठ के एमटीपी सॉल्व कर लेना। एमटीपी कौन सी सॉल्व करनी है, इस अटेम्प्ट के लिए जो आईसीएआई ने एमटीपी लॉन्च करी है उसको सॉल्व करना। अब सॉल्व भी कैसे करना है, तीन घंटे का प्रॉपर सेटिंग लगा के करना। फिर पांच से छह के वक्त आप उसको चेक करना और बहुत रिग्रेस चेकिंग करना, मतलब जहां जहां हो सकता है वहां वहां नंबर काटना, तब आपको पता चलेगा आप कहाँ कहाँ क्या क्या लैक कर रहे हो। आपके हो सकता है राइटिंग प्रैक्टिस में कोई दिक्कत आ रही होगी या हो सकता है आप कोई टॉपिक भूल रहे होगे, वो सारी चीजें आपको पता चलेंगी। फिर आपको नेक्स्ट जो स्लॉट बनाना है वो छह से नौ का होगा, जिसके अंदर अगर आपका पहला जो आपने एमटीपी सॉल्व किया वो काफी ज्यादा अच्छा गया तो आप दूसरा एमटीपी इसमें सॉल्व कर लेना। और अगर ऐसा नहीं हुआ, आप बहुत सारे टॉपिक्स को भूल रहे थे या फिर आपने बहुत ज्यादा मिस्टेक्स करी है तो उन सभी की रिवीजन आप इस छह से नौ के बीच में कर सकते हो। अब चूंकि आपका अगले दिन आपका एग्जाम रहेगा तो उस दिन आपको ज्यादा देर तक जगने की जरूरत नहीं है। आप दस से ग्यारह के बीच में सो जाना और सुबह चार बजे तक उठ जाना, एक घंटा फ्रेश वैश होकर पांच बजे पढ़ने बैठ जाना। पांच से दस या ग्यारह जितना आप खींच सको वो खींच लेना। उसमें जितनी चीजें आपको जो जो चीजें रिवाइज करनी है वो सारी चीजों को रिवाइज कर लेना और यही आपका लास्ट मौका है जहां पे आप रिवीजन करोगे, फिर आपको नेक्स्ट एग्जाम देने के लिए जाना है। अब आप 10 से 11 के बीच में उठना, अब उसके बाद आप नहा धो लेना, भगवान की अच्छे से पूजा करना, मम्मी पापा का आशीर्वाद लेके आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर के लिए चले जाना। अब देखो कुछ चीजें जो आपको एग्जाम के वक्त ध्यान में रखनी है, वो तो पहला तो ये कि जिन सेक्शन नंबर को लेकर आप श्योर नहीं हो उसको बिल्कुल भी आंसर में मेंशन मत करना, क्योंकि अगर आप सेक्शन नंबर मेंशन नहीं करते तो हो सकता है आपका आधा नंबर कटे, मोस्ट केसेस में आपके नंबर नहीं कटेंगे, बट अगर आप गलत सेक्शन नंबर मेंशन कर देते हो तो पूरा आंसर का मार्क्स नहीं मिलेगा। तो जिसके लिए आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो केवल उसका ही सेक्शन नंबर मेंशन करना है। दूसरा, लॉ के पेपर में बहुत ज्यादा लोग पैनिक करते हैं, मैं तो पैनिक कर गया था भाई, उसी वजह से मेरा लॉ का पेपर थोड़ा सा बेकार गया भी था। तो लॉ के पेपर में पैनिक करने की जरूरत नहीं है, आपने बहुत ज्यादा मेहनत करी है, आपको सारे आंसर्स आ रहे हैं, जस्ट आप कुछ समय के लिए भूल जाओगे तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाना, अगर उसका आंसर आपको आ रहा है आप उसका आंसर लिखना चालू कर देना, आपको बाय the time वो आंसर्स याद आ जाएंगे जो आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं। देखो जो थर्ड पॉइंट आपको ध्यान रखना है, तो पहले तो देखो जो लॉ का पेपर हुआ करता ना तो उसमें चालीस नंबर का बीसीआर हुआ करता था, बट अब पूरा पेपर जो है वो लॉ का हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है। तो आपको इसमें ये चीज ध्यान रखनी है कि जो आपको क्वेश्चंस के आंसर्स अच्छे से आ रहे हैं उसको तो आप थोड़ा टाइम देके अच्छे से लिखना, बट टाइम बचेगा और आपको जो ऐसे क्वेश्चंस होंगे जिनके आंसर नहीं आ रहे होंगे, जो भी टॉपिक से रिलेटेड आपको कुछ भी याद आ रहा है आप जरूर से जरूर लिख के आना, क्योंकि कुछ ना कुछ स्टेप मार्किंग के नंबर मिल जाएंगे। हो सकता है आप जो चीजें लिख के आओगे उससे आपको कुछ ज्यादा ही नंबर मिल जाए, एक दो नंबर भी मिल जाता है तो एग्जाम के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा। ध्यान ये रखना कि जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप आरटीपीस के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, देख के जाना, एमटीपीस के देख के जाना। एक एमटीपी तो आपको लिख के सॉल्व करनी है, दूसरी अगर आप कर पाते हो तो ठीक, नहीं तो उसके क्वेश्चन आंसर्स देख के जाना और आईसीआई मॉड्यूल के भी क्वेश्चन आंसर्स को अच्छे से देख के जाना। ध्यान ये रखो, मैं लिखने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, देखने के लिए बोल रहा हूँ, तो आपको ज्यादा टाइम लगने वाला नहीं है। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना यार टाइम की वजह से मैं नहीं देख पाया, टाइम है आपके पास अगर आप सही तरीके से यूटिलाइज करोगे तो। चलो जाओ लॉ का एग्जाम देना, अच्छे से फोड़ के आना। और हाँ, Maths के पेपर के लिए बिल्कुल भी चिंता मत करो, Maths का पेपर के लिए STRATEGY बहुत ही शानदार वीडियो मैं अपलोड कर दूंगा आपके लॉ के एग्जाम दे के आते ही, तो आप उस वीडियो को जरूर से देख लेना। बस ये ध्यान रखो Maths की चिंता नहीं देनी है आपको, लॉ का पेपर दे के आना, उसको फोड़ के आना है। ऑल the best, फोड़ के आओ। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब करके तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट कर लेना और वीडियो को लाइक भी करना, दोस्तों से शेयर भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, ऑल the best. अपना ख्याल रखो, अपनी मम्मी पापा का ख्याल रखो, बाय।